एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आ रही है आर्थिक राजधानी Mumbai के Bandra इलाके से, जहां एक Restaurant में chicken डिश ऑर्डर करने वाले ग्राहक की थाली में चूहे का मांस मिला है। chicken डिश में चूहे का मांस पाए जाने के बाद Bandra के पाप पेंचो ढाबा के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। कस्टमर की शिकायत पर bandrapolice ने ढाबे के Manager और होटल के कर्मचारी के खिलाफ आईपीसी की विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक शिकायतकर्ता अनुराग सिंह अपने दोस्त के साथ खाना खाने के लिए Bandra के पाली नाका स्थित एक ढाबे पर गए थे। उन्होंने रोटी के साथ chicken और मटन थाली का ऑर्डर दिया था। खाते समय उन्हें मांस का एक टुकड़ा मिला जो अलग दिख रहा था। शिकायत के आधार पर पुलिस ने विवियन अल्बर्ट शिकवेरा ढाबे के Manager और होटल के shef और chicken के आपूर्तिकर्ताओं के खिलाफ मामला दर्ज किया है। इतना ही नहीं, मामला जब तूल पकड़ने लगा तो food एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के अधिकारी भी उस होटल में पहुंच गए और अपनी छानबीन शुरू कर दी। Food एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन भी इस मामले की जांच कर रहा है। पुलिस ने इस मामले में तीन लोगों को गिरफ्तार किया था, जिन्हें फिलहाल जमानत पर रिहा कर दिया गया है। अब देखना दिलचस्प होगा कि आने वाले समय में इस मामले में और क्या नया मोड़ आता है।